आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि जब किसी संधारित्र की प्लेटों के बीच विभवांतर 15 वोल्ट से 30 वोल्ट कर दिया जाता है तो इसका आवेश 20 माइक्रोकुलाम बढ़ जाता है। संधारित्र की धारिता कितनी है, ये हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है तो हम मान लेते हैं कि हमारे पास एक समांतर प्लेट संधारित्र है। ठीक है, ये समांतर प्लेट संधारित्र है। ठीक है, इसकी धारिता हमने मान ली कितनी है, सी है। ठीक है, इसकी धारिता सी है। ठीक है, कह रहा है कि पहले इसमें 15 वोल्ट हमने दिया है। ठीक है, यानी कि इसकी प्लेटों के बीच जब विभवांतर V1 है, ठीक है, यानी कि 15 वोल्ट है, V1 कितना है, 15 वोल्ट है, तब हमने मान लिया कि इसमें आवेश जो है वो Q है। ठीक है, और जब इसमें हमने V2 लगाया यानी कि विभवांतर 30 वोल्ट कर दिया, तो हमने मान लिया कि जो आवेश है Q2 वो क्या हो गया है, Q प्लस बीस हो गया है। ठीक है, यानी कि इतने माइक्रो कुलाम हो गया है, और ये भी हमने मान लिया कि ये माइक्रो कुलाम में ही है। ठीक है, तो जो धारिता हो जाएगी C, ठीक है, C बराबर क्या हो जाएगा, C बराबर हो जाएगा Q1 बटे V1। ठीक है, और दूसरे के लिए भी क्या हो जाएगा C, दूसरी कंडीशन के लिए भी, क्योंकि धारिता तो बदलेगी नहीं, तो ये क्या हो जाएगा Q2 बटे V2। ठीक है, ये समीकरण नंबर एक है हमारा और ये समीकरण नंबर दो है। ठीक है, दोनों को बराबर कर देंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा Q1 बटे V1 बराबर Q2 बटे V2। ठीक है, Q1 का मान कितना दिया गया है, Q1 है हमारा Q माइक्रोकुलाम। ठीक है, V1 की वैल्यू कितनी है, 15 वोल्ट है। ठीक है, ये माइक्रोकुलाम में है। ठीक है, और ये क्या हो जाएगा Q2, Q2 की वैल्यू है Q प्लस बीस। ठीक है, ये भी हमारा माइक्रोकुलाम में है। ठीक है, और ये क्या है 30 वोल्ट। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा पंद्रह दूनी तीस। ठीक है, दो इधर चला जाएगा तो ये हो जाएगा दो क्यू बराबर क्यू प्लस बीस। ठीक है, तो ये इसको इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा दो क्यू माइनस क्यू बराबर बीस। ठीक है, तो जो Q का मान आ जाएगा, प्रारंभिक जो आवेश आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, बीस माइक्रोकुलाम आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि इसको हमने किसमें माना था? माइक्रोकुलाम में माना था, ठीक है, तभी ये इसके साथ जुड़ पाया है, ठीक है। तो प्रारंभिक आवेश कितना आ गया? 20 माइक्रोकुलाम आ गया, ठीक है। हमसे क्या पूछा था? धारिता पूछी थी, तो समीकरण एक में हम ये वैल्यू रख देंगे समीकरण एक से, ठीक है। तो जो धारिता हो जाएगी सी, वो क्या हो जाएगी? 20 माइक्रोकुलाम, ठीक है, और बटे क्या हो जाएगा? 15, ठीक है। इसको हल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा? एक दशमलव तीन तीन, ठीक है। ये क्या होगा? फैरेड में होगा, क्योंकि यहाँ माइक्रो में हमने आवेश लिया है, तो ये क्या हो जाएगा? माइक्रो फैरेड हो जाएगा। यानी कि संधारित्र की जो धारिता होगी वो एक दशमलव तीन तीन माइक्रो फैरेड होगी, ठीक है। यही हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।